Hello students, जो इसमें अगली एप है जो आप लोगों को इंस्टॉल करने थी, that is Google Classroom, ये भी आपने Google Playbook से जो आपको लिंक दिये गए थे, वहाँ से आपने एक Classroom प्रोवाइड कर लिया होगा, तो जब ये एप आप इंस्टॉल कर लेंगे, तो this is the icon, you click the icon, और Google Classroom की ये home window एक open हो जाएगी, so ये जो चीज़े यहाँ पर दिख रही है, ये subject ये अभी आपकी screen पर नहीं आएगे, आपकी screen पर सिरफ वही sign in का option आएगा, और आप ये phone में आपने जो भी email, gmail की ID दी होगी, उसे automatically sync हो जाएगा, after that, आपकी जो भी faculties हैं, जो भी teachers हैं, वो अपना अपना एक code आपको बनाएंगे, और वो code आपको देंगे कि आपको उस particular subject के लिए कौन से class को add करना है, तो इस simple यहाँ पे जो ये उपर right hand corner में plus sign है, ये tap it, और यहाँ से आपको जाना है join class, जब आप join class पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वो पूछेगा class code जो आपकी faculty आपको देगी, उसके बाद class code देने के बाद, ये जो उपर join का button है, ये यहाँ पे on हो जाएगा and then you can join that particular class, after joining that particular class, for example, अगर मेरे का इसी student ने मेरी fundamental computer की class join की है, तो यहाँ पे this, इस तरह की आपकी home window आ जाएगी, ये window जैसे आप WhatsApp यूज करते हैं, ये बिलकुल समझेए कि Google का WhatsApp है, तो यहाँ पे आप जो भी, कोई भी आपकी faculty आपको content share करेगी, या message लिखेगी, वो content आपका यहाँ पे आजाएगा, तो in that way, WhatsApp की जगा आपको अपसे ये Google classroom यूज करना है, और further information, अगर फिर भी कोई दि है, तो यू can contact your concerned faculty. Thank you.